तो बच्चों यहाँ पर लेकर आ गए हैं class 10th board exam 2025 का सबसे महत्वपूर्ण पद्यांश। जी हाँ बच्चों, यह पद्यांश बार बार पूछा गया है और कई बार पूछा गया है और इस पद्यांश के इस बार भी आने के पूरे पूरे चांसेस हैं। उम्मीद करता हूं कि यदि आप वीडियो पूरा शुरू से अंत तक देखेंगे तो एक भी डाउट आपका इस पद्यांश को लेकर बिल्कुल भी नहीं रहेगा और इससे सरल तो आप इसकी व्याख्या नहीं समझ सकते हैं। एकदम ट्रिक से समझाएंगे, कॉन्सेप्ट से समझाएंगे, पूरा वीडियो शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा। बच्चों यहाँ पर ऊपर एक हेडिंग लगा है सूरदास, यानी आपका जो हिंदी पद्य, हिंदी काव्य जो है, आपका पद्य का जो किताब है उसमें सूरदास एक पाठ है और उस सूरदास पाठ में एक इतना जो है पद्यांश आपके सामने दिया गया है और इस पद्यांश से तीन प्रश्न बनाया है और इन तीनों प्रश्नों का उत्तर हम बहुत आराम से देने जा रहे हैं और बहुत आसानी से, लगेगा ही नहीं कि ये प्रश्न आपको जो है एकदम कठिन लगे। ठीक, चलिए बच्चों एक बार आप सभी लोग इतना जरूर समझ लो कि जब भी कोई पद्यांश या गद्यांश का उत्तर दो तो उसको एक या दो बार कम से कम ध्यान से पढ़ लो। विश्वास करता हूं कि 80% उत्तर उसके पढ़ने से ही मिल जाता है। चलिए देखते हैं क्या लिखा है। चरण कमल बंदो हरि राई। पहली लाइन क्या है? चरण कमल बंदो हरि राई। अभी एक एक चीज का अर्थ भी बताएंगे। जाकी कृपा पंग गिर लांघे, अंधे को सब कुछ सब कछु दर्शाई। बाहिरो सुने गूंग पुन बोले, रंग चले सिर छत्र धराई। सूरदास स्वामी करुणामय, बार बार बंदो तिहि पाई। ठीक, इस तरह से बच्चों ये पूरी पंक्ति आपके सामने दी गई है। अब इसके तीन प्रश्न हैं, उन तीन प्रश्नों के उत्तर देने से पहले बच्चों हम इसमें एक एक चीज का अर्थ जो मैंने अभी पढ़ा उसका बता देते हैं। चरण मतलब चरण माने पैर, कमल मतलब कमल के समान, बंदो हरिराई यानी यहाँ पर जो है आ, ये सूरदास जो हैं वो भगवान अपने आराध्य भगवान श्री कृष्ण को जो है उनके पैरों को जो है चरण मतलब कि उनके पैरों पैरों को प्रणाम कर रहे हैं। किस तरह से प्रणाम कर रहे हैं? कह रहे हैं चरण कमल बंदो हरिराई, मतलब कमल के समान आपका जो चरण है, आपका जो पैर है, बंदो माने मैं उसकी वंदना करता हूं, हरिराई मतलब भगवान श्री कृष्ण की बात हो रही है। ठीक, तो आपके कमल के समान चरणों की मैं वंदना करता हूं, ऐसा कौन बोल रहे हैं? ये ऐसा भगवान सॉरी सूरदास बोल रहे हैं।
आगे लिखा है क्यों वंदना करते हैं, उसका कारण इन्होंने नीचे बताया है। जाकी कृपा पंगु गिर लंघे, जाकी मतलब जिनकी कृपा से, पंग माने जो है एक प्रकार से देखा जाए लंगड़े को कहते हैं, गिर लंघे यानी पर्वत भी लांघ जाए। मतलब हम ऐसे भगवान श्री कृष्ण का जो है वंदना करते हैं जिनकी कृपा से लंगड़ा जो है वो पर्वत लांघ जाए, पर्वत को भी पार कर जाए। अंधे को सब कछ दर्शाई, यानी अंधे को सब कुछ दिखाई देने लगे। हम ऐसे मतलब कि जो है भगवान श्री कृष्ण को जो है प्रणाम करते हैं, उनकी वंदना करते हैं। अच्छा बच्चों, आगे देखते हैं क्या लिखा है। बहिरो सुने, यानी जो बहिर है, जो जो जिसको सुनाई नहीं देता वो सुनने लगे। गूंग पुण्य बोले, यानी गूंगा फिर से पुनः बोलने लगे। रंक चले सिर छत्र धराई, रंक माने प्रजा होता है जो है, तो वो छत्र धराई यानी वो राजा बन जाए, ऐसी कृपा जिनके ऊपर हो जाए। आगे लिखा है सूरदास स्वामी, यानी सूरदास जो है अपने स्वामी करुणामय मतलब भगवान श्री कृष्ण की बार बार वंदना करते हैं, बार बार प्रणाम करते हैं। ठीक, बहुत बढ़िया गुरुजी, मस्त समझ में आया। ठीक, अब आगे आप समझाइए, ऐसा समझाने वाले मिलेंगे तो ज़रूर हम लोग क्लास टेंथ का जो बोर्ड एग्जाम है बड़े अच्छे से ज़रूर पास करेंगे। अच्छा बच्चों देखिए, इसमें जो आपका पहला प्रश्न है, उपर्युक्त पद्यांश का संदर्भ लिखिए। संदर्भ देखिए हम यहाँ पर पहले से लिख डाले हैं आपके लिए, टाइम आपका बचे तो आप लिखेंगे प्रस्तुत पद सूरदास द्वारा रचित सूर सागर से उद्धृत है, यानी ये प्रस्तुत पद जो दिया है वो सूर द्वारा सूरदास द्वारा रचित, यानी सूरदास जो एक महाकवि सूरदास हैं उनके द्वारा रचित सूर सागर नामक पाठ से उद्धृत है, यानी लिया गया है। अच्छा बच्चों बहुत बढ़िया, ये बात भी आपको समझ में आ गई। दूसरा है यहाँ पर रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। हालांकि बच्चों मैंने इसमें रेखांकित अंश नहीं लगाया, अब रेखांकित अंश कहाँ से कहाँ तक है मैं अभी बता रहा हूं आपको। तो देखिए बच्चों, हमारे सामने यहाँ पर रेखांकित अंश की व्याख्या की जो बात मैं कर रहा था वो यहाँ जाकी कृपा से लेकर रंग चले सिर छत्र धराई यहाँ तक रेखांकी रेखांकित अंश है। तो हम फिर से बैक करते हैं अपने उस जो नोट्स हमने बनाया है उस पर। ठीक, तो देखिए अब रेखांकित अंश की व्याख्या हम यहाँ पर करते हैं। तो दूसरा प्रश्न हमारा किस तरह से है, ध्यान से यहाँ पर हम लोग देखते हैं। देखिए बच्चों, दूसरे प्रश्न का व्याख्या इस तरह से किया जाएगा। मैं उस ईश्वर अर्थात भगवान श्री कृष्ण के कमल चरण की चरणों की वंदना करता हूं जिनकी कृपा से लंगड़ा व्यक्ति पर्वत चढ़ जाता है, अंधे को सब कुछ दिखाई देने लगता है, बहरा व्यक्ति सुनने लगता है, गूंगा व्यक्ति बोलने लगता है और निर्धन व्यक्ति सिर पर जो है छत धारण करके चलने लगता है। तो ये रेखांकित अंश की व्याख्या है बच्चों। I hope कि आपको इतनी बात पूरी जो है अच्छे से समझ में आ गया होगा। बच्चों तीसरा यहाँ पर जो है प्रश्न, इसमें दो प्रश्न है, एक ये है और एक ये है। तो पहले पहले प्रश्न का उत्तर देते हैं, फिर दूसरे प्रश्न का उत्तर देंगे। लिखा है किसकी कृपा से लंगड़ा व्यक्ति पर्वत लांघ सकता है? भैया उस आराध्य ईश्वर जो सूरदास के आराध्य ईश्वर हैं कौन? भगवान श्री कृष्ण की जो है कृपा से लंगड़ा व्यक्ति जो है वो क्या लांघ जाता है? वो पर्वत लांघ जाता है बच्चों, यहाँ पर ये बात किया गया। ठीक, अब लिखा है रेखांकित अंश में जो है कौन सा अलंकार है, ये आपको यहाँ पर बताना है। तो रेखांकित अंश मतलब कहाँ से कहाँ तक है? तो बच्चों यहाँ जाकी से लेकर धराई तक आपका था, तो इसमें रूपक अलंकार है और एक अलंकार अगर यहाँ पर आप ध्यान से देखिए अनुप्रास अलंकार है। चूंकि अभी हम आपको अलंकार नहीं बताएं इसलिए थोड़ा सा आपको कंफ्यूजन होगा, अभी के लिए इतना याद कर लीजिए। मैं एक बार फिर से इस पद को आगे भी कभी लाऊंगा तो आपको जो है इसको बता दूंगा। तो यहाँ पर जो तीसरा प्रश्न था उसमें जो है आपका दो आंसर लिखना था, जिसमें पहला आंसर था किसकी कृपा से जो है लंगड़ा व्यक्ति पर्वत लांघ जाता है। तो लिखा है ईश्वर की जब कृपा होती है तो लंगड़ा व्यक्ति जो है पर्वत लांघ जाता है, भगवान जब श्री कृष्ण की कृपा होती है तो लंगड़ा व्यक्ति पर्वत लांघ जाता है। और इसके बाद इसमें जो आपका अगला प्रश्न है उसमें लिखा है कि रेखांकित अंश में कौन सा अलंकार है, तो इसमें जो है रेखांकित अंश में रूपक और अनुप्रास अलंकार की अभिव्यक्ति हुई है, अर्थात ये दोनों अलंकार इस पद में शामिल हैं। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ऐसे और वीडियो के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम। बच्चों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ और बता देते हैं, जय हिंद वंदे मातरम के बाद भी, कि आप हमारे वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। एक बार फिर से जय हिंद, वंदे मातरम। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Tata, bye bye.